Hello, welcome to MyKitchen. आज MyKitchen में हम बना रहे हैं ये सिंधी स्टाइल आलू की सब्ज़ी, मूंगफली की पूड़ियाँ, ख़ास टिप्स के साथ banana chips. falahari आलू और कमल ककड़ी की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने एक कुकर में मूंगफली का तेल ले लिया है। उसमें थोड़ा जीरा और दो बड़े टेबल स्पून मैं इसमें सावरी या समा के चावल का आटा ले लूँगी और इसमें थोड़ी सी अदरक किसके डाल दूँगी और चॉप करके हरा मिर्च डाल दूँगी। अब इन सबको अच्छी तरह से भूनना है जब तक इनका कलर डार्क ब्राउन हो जाए, क्योंकि इनको पानी डालने पे इनका कलर थोड़ा लाइट हो जाता है। अब मैं इसमें बॉइल्ड कमल ककड़ी डाल दूँगी। कमल ककड़ी और आलू दोनों ही ढाई सौ ग्राम ढाई सौ ग्राम है। अब इन सबको अच्छी तरह से मिला के हम इसमें पानी ऐड करेंगे। पानी ऐड करने के बाद मैं इसमें नमक, काली मिर्च डाल दूँगी। अब इन सबको घुमा के हम इसको दो विसल लगवाएंगे। इसमें आप पटेटो बॉयल भी डाल सकते हैं और कच्चे भी डाल सकते हैं। दो विसल में वैसे भी पटेटो गल जाते हैं। अब इन सबको मिला के मैं दो विसल लगवा रही हूँ। विसल लगवाने के बाद जब इनका प्रेशर रिलीज़ हो जाएगा तब मैं इसे खोल के दिखाती हूँ। आप देखिए इनका सारा कुकिंग ऑयल ऊपर आ चुका है। अब हम इसमें अमचूर पाउडर ऐड करेंगे। अमचूर पाउडर पहले ऐड नहीं करना है, नहीं सब्जी गलने में बहुत टाइम लगाती है और कच्ची भी रह सकती है। सबसे लास्ट में डालेंगे और हरा धनिया डाल देंगे। ये सब्जी बिल्कुल रेडी है। अब हम बनाएंगे इसकी पूड़ियाँ। पूड़ियाँ बनाने के लिए मैंने तीन बॉयल्ड पटेटो ले लिए हैं। इन्हें अच्छी तरह से मैश कर लूँगी। अब इस अब इसमें मैं सवा सौ ग्राम करीब समा का चावल का आटा जो हमने सब्जी में यूज़ किया था वो डाल दूँगी। आपके पास ये अवेलेबल ना हो तो कुट्टू का आटा भी डाल सकते हैं या सिंगारे का आटा भी डाल सकते हैं। अदरक इसके डाल दूँगी, चॉप करके हरा धनिया डाल दूँगी, हरी मिर्ची डाल दूँगी और दो चम्मच चम्मच मूँगफली पीस के डाल दूँगी और थोड़ा सेंधा नमक और जीरा, साबुत जीरा भी डाल दूँगी। इसमें जीरा पाउडर नहीं डलता। इन सबको अच्छी तरह से मिला के मैं इनमें थोड़ा पानी ऐड करके सॉफ्ट डो रेडी कर लूँगी। अब इनकी छोटी छोटी लोइयाँ हम बना लेंगे और दूसरी साइड मैंने कुकिंग ऑयल गर्म करने के लिए रख लिया है। इसे बेलने के लिए दोनों साइड से हमें एक पॉलीथिन लेनी है, उसे बीच में से कट करके बीच में लोई रखनी है। आप देखिए मैं आपको बेल के दिखाती हूँ। इस पर डायरेक्ट बेलन यूज़ करेंगे तो ये नहीं बेलेगी, इसलिए दोनों साइड से देखिए मैंने पॉलीथिन रखी है। अब देखिए ये इजीली निकल चुकी है। अब मैं इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लूँगी। मूंगफली की वजह से ये काफ़ी क्रिस्पी हो जाती हैं और जल्दी टूट जाती हैं, इसलिए एक एक करके ही आप फ्राई कीजिए। देखिए अब मैं banana chips बनाऊँगी। banana chips के लिए मैंने कच्चा केला ले लिया है। अब इसे छील लूँगी। छीलने के बाद मैं इसे जिससे chips होती है उससे स्लाइस स्लाइस कर लेंगे। banana chips की एक ख़ास ट्रिक है कि इसे एक एक banana करके ही हमें फ्राई करना है। अगर इससे ज़्यादा हम तो ये सॉफ्ट हो जाते हैं। इसे डालने के बाद एकदम से नहीं घुमाना है, थोड़ी देर के बाद हम इसे घुमाएंगे तो ये बिल्कुल अलग अलग हो जाएंगे। और दोनों साइड से क्रिस्पी ब्राउन होने पे देखिए ज़्यादा हमें डार्क ब्राउन नहीं करना है, नहीं तो ये बहुत कड़वी लगती हैं।
हल्का ही ब्राउन हो और हम इसे क्रिस्पी हो जाती हैं, इसे निकाल लेंगे। अब निकालने के बाद हम एक पिंच इसके ऊपर सॉल्ट डाल देंगे और इसे स्टोर करने के लिए बिल्कुल ठंडा कर लेंगे। ठंडा होने पे ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हो जाती हैं, एकदम गरम-गरम ये क्रिस्पी इतनी नहीं लगती हैं। अब मैं इसे सर्व करके दिखाती हूँ। पहले सबसे पहले थाली में मैंने स्वीट पटेटो रखे हैं, फिर ये banana chips रखी है और जो हमने कमल ककड़ी की सब्ज़ी बनाई, उसके बाद मैं एक कटोरी में दही रख रही हूँ। लास्ट में मैं ये मूँगफली की पूड़ियाँ रख दूँगी।